उनका नाम सोचकर एक फ्लावर चुनिए, उनके मन में क्या है आपके लिए। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सब? हम आशा करते हैं आप सब खुश होंगे, सेहतमंद होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। आपके जो भी सपने हैं, जो भी इच्छाएं हैं, वो सब पूरी हो जाए, ऐसी हमारी ईश्वर से प्रार्थना है आप सभी के लिए। हम यही मांगते हैं ईश्वर से हमेशा कि आप लोग खुशहाल रहें और सारे सपने आपकी, सारी इच्छाएं आपकी पूरी हो जाएं। जो पॉजिटिव हो वो आपको मिल जाए और जो नेगेटिव हो वो आपसे दूर रहे। बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है कि आपके जो पर्सन हैं या फिर आप किसी और के लिए भी देखना चाहते हैं तो उनके मन में क्या चल रहा है आपके लिए, क्या उनकी फीलिंग्स हैं, क्या महसूस करते हैं, सब कुछ बताएंगे। आपके सामने दो ऑप्शन हैं, दो पाइल हैं, जो आपको ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा है उसे आप चुन लीजिए और फिर हम देख लेते हैं रीडिंग। एक और रिक्वेस्ट है दोस्तों कि अगर आपसे फर्स्ट वाले ऑप्शन की रीडिंग मैच ना हो तो दूसरा भी सुन लिया कीजिए, क्योंकि ये एक जनरल रीडिंग है, हो सकता है वो पूरा मैच कर जाए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके, लाइक करके, शेयर करके हमें भी थोड़ा सा मोटिवेट कर दीजिए। आपके कमेंट हमें बहुत मोटिवेट करते हैं। आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताया कीजिए कि आपसे कितना मैच हुआ, नहीं हुआ, आपके प्रॉब्लम्स क्या हैं। सारे सवालों के जवाब हम यहाँ देने की कोशिश करेंगे। तो जिस किसी ने भी चुना है ऑप्शन नंबर वन, उनके लिए क्या है उनकी पर्सन की फीलिंग्स, वो क्या सोचते हैं, उनके मन में क्या चल रहा है, आइए देख लेते हैं। दोस्तों, आपने चुना है ऑप्शन नंबर वन और आप जानना चाहते हैं कि आपके जो पर्सन हैं उनके मन में क्या है आपके लिए। तो यहाँ हम सबसे पहले बात करेंगे साइन और एलिमेंट की। सबसे स्ट्रॉन्ग साइन है यहाँ पर एरीज, लियो, सेजिटेरियस। मेष धनु राशि बहुत स्ट्रॉन्ग है। Aries, Leo, Gemini, Libra, Aquarius, Mithun, तुला, कुंभ राशि भी यहाँ पर बहुत स्ट्रॉन्ग है। कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, Pisces, Cancer, Scorpio, Taurus, Virgo, Capricorn, वृषभ, कन्या, मकर राशि भी है। इसकी एनर्जी थोड़ा सा कम है यहाँ पर। डेट ऑफ बर्थ की बात कर लेते हैं तो डेट ऑफ बर्थ हो सकती है आप दोनों में से किसी की, आप जिसके लिए देख रहे हैं उसकी या आपकी। तो डेट ऑफ बर्थ हो सकती है किसी भी महीने की छब्बीस तारीख, पंद्रह तारीख, चार तारीख, तेईस तारीख, दो तारीख, बारह तारीख, उनतीस तारीख, अठारह तारीख, दस तारीख, सात तारीख और तेईस तारीख। ये किसी भी महीने की हो सकती है। बर्थ मंथ की बात कर लें, बर्थ मंथ हो सकता है आपका या आपके पर्सन का अप्रैल, सितंबर, जनवरी, दिसंबर, जून, फरवरी, अगस्त, ये बर्थ मंथ हो सकते हैं। नेम के इनिशियल की बात करें तो नेम के इनिशियल में हो सकता है बहुत स्ट्रॉन्ग यहाँ पर S, G, Q, D, O, B, U, K, Y, H, ये नेम के इनिशियल हो सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर एनर्जी जो है वो कुछ ऐसी है, कंडीशन कुछ इस तरह की है कि आपके जो पर्सन हैं, आप जिसके लिए देख रहे हैं, उनको ऐसा लगने लगा है कि आप मूव ऑन कर गए हैं अपनी लाइफ में, आप आगे बढ़ गए हैं, उन्हें छोड़कर आप आगे बढ़ गए हैं। अब आपको उनकी ज़रूरत नहीं है और आपने शायद उनका बहुत इंतज़ार किया, लेकिन शायद उन्होंने आपको उतनी आपकी केयर नहीं की, कद्र नहीं की और अब आपकी हो सकता है बहुत सारे लोगों की कि अब शादी कहीं और फिक्स हो गई है या आप अपनी लाइफ में मूव ऑन कर गए हैं और अब ये बहुत ज़्यादा पछता रहे हैं। इन्हें ऐसा यकीन हो चला है कि अब आप आगे बढ़ गए हैं, अब आप बहुत खुश हैं अपनी लाइफ में और आप इन्हें छोड़ चुके हैं। तो ये दिल ही दिल में वो याद कर रहे हैं जब वो आपके साथ अपना क्वालिटी टाइम स्पेंड करते थे, बहुत खुश थे, आप दोनों का रिश्ता बहुत अच्छा था, लेकिन सारी की सारी लापरवाही उनकी तरफ से हुई। उन्होंने हमेशा आपको नज़रअंदाज किया, उन्होंने हमेशा ही आपसे बातें छुपाई, आपको कमिटमेंट नहीं दिया, आपको उतना प्यार भी नहीं दिया जितना आप उन्हें देते रहे। मतलब गिव एंड टेक प्रॉपर नहीं था, एक दूसरे को आप उतना आप ही समझते थे उनकी प्रॉब्लम, लेकिन उन्होंने कभी आपकी प्रॉब्लम नहीं समझी, उन्होंने कभी आपसे अपने दिल की बात नहीं कही, आपसे अपने प्रॉब्लम शेयर नहीं करते थे। जितना खुलकर वो बात करना उन्हें करना चाहिए थी उन्होंने नहीं की और फिर धीरे-धीरे ये रिश्ता ख़त्म होता चला गया। तो इसमें उन्हें बहुत रिग्रेट है, बहुत पछतावा हो रहा है कि इतने अच्छे पर्सन को उन्होंने जाने दिया और अब उनकी ज़िंदगी में बहुत खालीपन है, अधूरापन है, अकेलापन है। वो इंतज़ार में है कि शायद कोई जादू हो जाएगा, शायद कुछ ऐसा हो जाए यूनिवर्स से, एंजल से, ईश्वर से, जिस भी धर्म के वो हैं, गॉड से बहुत मैनिफेस्ट कर रहे हैं आपको बहुत ज़्यादा, और इसीलिए शायद आपको रह रह कर उनकी याद आ रही है। अब ये ज़रूरी नहीं कि आप मूव ऑन कर गए हों, उनको ऐसा लग रहा है कि आप मूव ऑन कर गए हैं।
उन्होंने कभी आपकी कद्र नहीं की, कभी फ़िक्र नहीं की, लेकिन अब जब वो ये महसूस कर रहे हैं कि आप उनकी ज़िंदगी से दूर जा रहे हो, तो वो बहुत ज़्यादा आपको मिस कर रहे हैं, बहुत याद कर रहे हैं, आपकी याद में आंसू बहा रहे हैं। उन्हें ऐसा लग रहा है कि आपके बिना वो कैसे जिएंगे। अब उनका एक एक पल नहीं कट रहा है। अब वो बहुत ज़्यादा पछता रहे हैं, उन्हें इतना सॉरी फील हो रहा है, इतना गिल्टी फील हो रहा है कि वो किससे कहें। सारी गलतियां तो उन्हीं ने की हैं। आप तो बहुत प्यार देते थे उन्हें, आप बहुत अनकंडीशनल लव किया आपने, हमेशा ही उनकी हर प्रॉब्लम को समझा और बहुत समझदारी दिखाई, इसीलिए ये रिश्ता अभी तक चल रहा था। अब जब आप मूव ऑन कर गए, अब आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ गए, किसी और के साथ रिलेशन में चले गए, या तो फिर आपकी शादी हो गई, कहीं और आप हैं और अब ये आपको इतना मिस कर रहे हैं, उन्हें लग रहा है कि काश वो पुराना समय लौट आए, वो गुजरा ज़माना लौट आए जो कभी बहुत खुश थे आप दोनों और आप उन्हें इतना प्यार देते थे, आप इतना उनके दिल के करीब थे। अब कोई भी ऐसा नहीं है जो उन्हें समझे, जो उन्हें इतना प्यार दे। और अब लाइफ में बहुत खालीपन है, बहुत अकेलापन है। तो इस तरह से उनकी जो फीलिंग है वो यही है कि वो बहुत आंसू बहा रहे हैं, आपको मांग रहे हैं, मैनिफेस्ट कर रहे हैं, इसलिए आप उन्हें बार बार याद कर रहे हैं, इसलिए आप ये रीडिंग भी देख रहे हैं उनके लिए। आप अच्छे से समझ गए होंगे कि अब वो कैसा महसूस कर रहे हैं और उन्होंने क्या-क्या गलतियां की हैं। हो सकता है उन्होंने गलतियां ऐसी की हों जिसे आप माफ़ नहीं कर सकते शायद, और इसीलिए आप मूव ऑन कर गए, या तो फिर स्थितियां ऐसी हुई कि आपको मूव ऑन करना पड़ा, मजबूर हो गए थे आप, या उन्हें कोई गलतफहमी हो गई है, आप मूव ऑन नहीं कर रहे हैं, पर आपने बात करना बंद कर दी है और उनके मन में ये बात बैठ गई है कि वो अब आपको खो चुके हैं। अब वो आपसे क्या कहें, कैसे माफ़ी मांगें, कैसे आपको वापस ले आएँ अपनी ज़िंदगी में, बस उसी जद्दोजहद में लगे हैं, उसी कोशिश में वो लगे हैं और कुछ नहीं कर पा रहे तो ईश्वर से ही आपको मांग रहे हैं। दिन रात आपको ईश्वर से मांगते हैं, अपनी दुआओं में मांगते हैं। उन्हें ये लगता है कि काश आप वापस आ जाओ उनकी ज़िंदगी में और फिर सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा। पर एक बार जो वक्त गुजर गया वो वापस लौट कर नहीं आता, कहते हैं। इसीलिए तब उन्होंने उस समय कद्र की होती, तब उन्होंने आपकी केयर की होती, इतना अच्छा रिश्ता आप दोनों का अगर उन्होंने बचाया होता तो आज ये नौबत नहीं आती। शायद यही सब वो सोच रहे हैं, महसूस कर रहे हैं। तो आपकी जो पर्सन है बहुत ज़्यादा पछतावा वाली एनर्जी में है, बहुत रो रहे हैं, आपके लिए बहुत मैनिफेस्ट कर रहे हैं, बहुत दुआएं मांग रहे हैं यूनिवर्स से, एंजल से। अब उनकी दुआएं कैसे कबूल होंगी ये तो उन्हें भी नहीं पता है, पर वो आपको बहुत मिस कर रहे हैं।
तो यहाँ पर ये एनर्जी आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि आपके जो पर्सन है वो क्या चाहते हैं, क्या सोचते हैं और अभी क्या महसूस कर रहे होंगे। और दूसरी तरफ आप, आप अपनी एनर्जी को बैलेंस कर रहे हैं, बहुत अपनी सेल्फ ग्रोथ कर रहे हैं, सेल्फ लव कर रहे हैं। आप रोज़ अपने लिए जैसे ईश्वर से खुशियाँ मांगते हैं, अपनी ग्रोथ करते हैं, दूसरों को अनकंडीशनल लव देते हैं अभी भी। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि आपके पर्सन की क्या फीलिंग्स हैं, क्या महसूस करते हैं। तो अपना ख्याल रखिए और उनका जिनसे आप प्यार करते हैं। कौन क्या कहता है इसके बारे में बिल्कुल मत सोचिए। जय माता दी, जय श्री कृष्णा। अब बात कर लेते हैं सेकंड वाले ऑप्शन की। अगर आपने चुना है सेकंड ऑप्शन और आप जानना चाहते हैं कि आपके पर्सन के मन में या किसी का भी जिसका भी आपने नाम सोचा है उनके मन में क्या है, आपके लिए क्या चल रहा है, क्या महसूस कर रहे हैं, सब कुछ बताएंगे आपको। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं साइन और एलिमेंट की। सबसे स्ट्रॉन्ग साइन है कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, Pisces, Cancer, Scorpio, Taurus, Virgo, Capricorn, वृषभ, कन्या, मकर राशि भी है, जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि और एरीज, लियो, सेजिटेरियस, मेष से धनु राशि। मतलब यहाँ सारे साइन और एलिमेंट हैं। डेट ऑफ बर्थ की बात कर लेते हैं फ्रेंड्स। डेट ऑफ बर्थ हो सकता है आपका या आपके पर्सन का, जिनके लिए भी आप देख रहे हैं, किसी भी महीने की 26 तारीख, 15 तारीख, 6 तारीख, 17 तारीख, 18 तारीख, 9 तारीख, 3 तारीख, 12 तारीख, 24 तारीख, 15 तारीख, 21 तारीख और 1 तारीख। ये डेट ऑफ बर्थ हो सकती है आपकी या उनकी। आप बर्थ मंथ की बात कर लें, बर्थ मंथ हो सकता है मार्च, अगस्त, अक्टूबर, मई, जनवरी, जुलाई और जून। ये बर्थ मंथ हो सकते हैं। अब नेम के इनिशियल की बात कर लेते हैं। नेम के इनिशियल में हो सकता है O, F, M, R, H, K, F, V, Y, N और सी। ये नेम का इनिशियल हो सकता है।
यहाँ पर जो आपके पर्सन की एनर्जी है, जो हम देख पा रहे हैं, वो कुछ इस तरह की है कि आजकल बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है उन्हें, किसी बात का बहुत ज़्यादा टेंशन चल रहा है, इसीलिए वो अपनी ही टेंशन में कुछ उलझे हुए हैं। अगर वो टेंशन आपकी साइड से है, कुछ ऐसा हुआ है आप दोनों के बीच कि उन्हें बहुत टेंशन हो रहा है, तो आपको थोड़ा सा समझना होगा उनकी प्रॉब्लम्स को, क्योंकि बहुत ज़्यादा अपनी फीलिंग एक्सप्रेस नहीं करते, अपनी फीलिंग को ज़्यादा बताते नहीं, ज़्यादा डिस्कस नहीं करते। हो सकता है कि उन्हें बहुत ज़्यादा बात करने की आदत नहीं है शायद, और अभी जो भी कंडीशन है, जो भी परिस्थितियाँ बनी हुई हैं, उसमें ये पर्सन बहुत ज़्यादा परेशान चल रहे हैं, बहुत स्ट्रेस चल रहे हैं। हो सकता है कि कोई प्रेशर है शायद, या उनकी फैमिली में कोई है जो बहुत ज़्यादा उन्हें टीज़ करता है, कमेंट करता है आपको लेकर शायद। हो सकता है आपके रिश्ते के बारे में पता चल चुका है उनकी फैमिली में और उन्हें रोका जा रहा है कि वो आपसे बात ना करें, आपसे मिलें नहीं, इस तरह से उनसे अलग रहने के लिए बोला जा रहा है। तो वो जो भी रीज़न हो आप ज़्यादा बेहतर जानते हैं, पर उन्हें अभी बहुत ज़्यादा टेंशन है। वो ऐसा सोचते हैं मन ही मन, बहुत ज़्यादा आपसे कहते नहीं, उन्हें ऐसा लगता है कि आप शायद समझेंगे उनकी प्रॉब्लम को और आप शायद उन्हें प्रेशराइज़ ना करें किसी चीज़ के लिए जिस हो सकता है आप कमिटमेंट देने के लिए उन्हें प्रेशराइज़ कर रहे हैं, तो वो अभी अंदर ही अंदर बहुत ज़्यादा परेशान चल रहे हैं, बहुत टेंशन में चल रहे हैं, बहुत स्ट्रेस है, तनाव है उन्हें किसी भी बात का। तो उन्हें थोड़ा सा आप समझाएंगे, थोड़ा उनकी हीलिंग करेंगे, उन्हें वैसा जैसा वो चाहते हैं वैसा आप आपकी बातें लगेंगी तो वो डेफिनेटली थोड़ा सा रिलैक्स हो जाएंगे, रिलीफ फील करेंगे। तो उन्हें हीलिंग की ज़रूरत है, उन्हें आपकी बातें बहुत हील करती हैं, बस आप अपनी समझदारी दिखाएं इस रिश्ते में, इसकी उन्हें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, उन्हें अभी आपके साथ की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। जी हाँ, तो जैसा भी वो चाहते हैं वैसा आप उन्हें हेल्प करें, क्योंकि वो बस मन ही मन यही सोचते हैं कि आप उन्हें ज़रूर समझेंगे। कोई समझे ना समझे, पर आप उन्हें समझेंगे, उनकी प्रॉब्लम को समझेंगे। एक और कंडीशन यहाँ पर दिख रही है उन लोगों के लिए कि उनके पर्सन जो हैं वो बहुत ज़्यादा मैच्योर नहीं है। हो सकता है एज डिफरेंस बहुत ज़्यादा है और शायद आप उन्हें कुछ पढ़ाते हैं, सिखाते हैं, या आप, आप उनके बॉस हैं, इस तरह की सिचुएशन दिख रही, तो एज डिफरेंस बहुत ज़्यादा है। उनकी एनर्जी जो है वो थोड़ा सा आपसे उनका जो लेवल है वो डाउन है, मतलब उनकी एनर्जी उतनी ज़्यादा बैलेंस नहीं है, पर वो बहुत शिद्दत से आपको चाहते हैं, बहुत शिद्दत से आपको चाहते हैं, इतना ज़्यादा आपको पसंद करते हैं पर बहुत मैच्योरिटी नहीं है उनके अंदर, बहुत बचपना है। लेकिन वो आपके प्यार में जब से आए हैं तब से बहुत कुछ बदलाव उन्होंने महसूस किया है और वो ये सोचते हैं कि आपके साथ ही अब उन्हें अपनी सारी ज़िंदगी गुजारना है। मतलब बहुत ही उनने क्विक डिसीज़न ले लिया है, बहुत ज़्यादा समय नहीं दिया है, लेकिन अब उन्होंने बहुत इरादा पक्का कर लिया है कि अब वो आपके साथ ही लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हैं, आपके साथ ही हर पल जीना चाहते हैं। बहुत प्योर है उनका हार्ट, बहुत अच्छी उनकी सारी फीलिंग्स हैं आपके लिए। कहना चाहिए तहे दिल से वो आप ईश्वर का शुक्रिया करते हैं, वो ग्रेटिट्यूड सेंड करते हैं यूनिवर्स को, एंजल को, और दिन रात आपको मैनिफेस्ट करते हैं। उन्हें ये लगता है कि बस आप मिल जाओ, उन्हें और कुछ भी नहीं चाहिए। और वहीं आपकी एनर्जी कुछ इस तरह की है कि आप मैच्योर हैं, आप बहुत ज़्यादा बात नहीं करते, पसंद आपको भी वो हैं, लेकिन आप बहुत जल्दी जल्दी बहुत फास्ट इस रिलेशन में बहुत ज़्यादा आगे नहीं बढ़ रहे हैं। तो बिल्कुल सही कर रहे हैं आप, क्योंकि जो रिश्ता बहुत जल्दी आसमान में उठता है वो बहुत जल्दी नीचे भी गिरता है। तो आप अपनी एनर्जी को इसी तरह से बैलेंस करके रखिए। वक्त के साथ चीज़ें जब होती हैं तब वो सही डायरेक्शन में जाती हैं। और जो बहुत जल्दी जल्दी डिसीज़न ले लेते हैं, बहुत फास्ट दौड़ते हैं, जो आसमान में बहुत ऊंचे उड़ते हैं, बहुत जल्दी नीचे भी गिर जाते हैं। ये बिल्कुल सही बात है। तो देखिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आपके जो पर्सन हैं उनकी आ, सोच में कोई प्रॉब्लम है, बिल्कुल नहीं। वो बहुत चाहते हैं आपको, आज की कंडीशन में आपको बहुत पसंद करते हैं, आपसे शादी करना चाहते हैं, आपके साथ ही अपनी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, लेकिन मैच्योरिटी अभी उनके अंदर उतनी नहीं है। कई बार बचपने वाली हरकतें करते हैं, बचपने वाली बातें करते हैं। हो सकता है कि आज वो ये फील कर रहे हैं, पर कल भी वो ऐसा ही महसूस करते रहें, ये ज़रूरी नहीं है। हो सकता है वो जल्दी ही चेंज हो जाए, उनकी फीलिंग चेंज हो जाए, उनका मन बदल जाए, तो उस वो होते हुए भी देर नहीं लगेगी। यहाँ आपको समझदारी दिखानी है और आपको ही अपनी एनर्जी को बैलेंस रखना है। बहुत ज़रूरत है इस बात की कि आप बहुत जल्दी डिसीज़न ना लें उनके लिए, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि उनके प्यार में कोई कमी है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। जय माता दी, जय श्री कृष्णा।